कि यहां कि नामस्कार दोस्तों की इन्वी लैप से कॉल नहीं जाता तो हम आभी स्कीन में जा रहा है नमस्कार दोस्तों मेरा यह फोन है माइक्रोमेक्स इवक नोट जिसका मॉडल नंबर है इस फोन में तो वॉल्टी और एल्टी दोनों ही है मगर मैं इसकी फोन की इन्वी लैप से कॉल नहीं कर पा रहा हूं मुझे जियो की फोट्जी वाइस एप से कॉल करना पर रहा है तो अभी मैं दिखा रही हूं इसकी फोन कॉल से कॉल नहीं जा रहा है देखो मैंने लाली हूई हूँ और और अधिनिड हो गया है अभी मैं आपको एक ट्रीक बताती हूँ इसकी वॉल्टी आउन करने का जो देखिए आप इसकी सेटिंग्स में जाना होगा इसकी फोन में से आपको जाना परेगा मोर पर से आपको जाना परेगा सेलुलरर नेट्वरक पर आ उसके बादा आपको एकसिसपॉइंटस नेम में जाना परेगा तो क्लिक करिए एकशिसपॉइंट्स पे इप लोगो ओहाँ पर क्लिक करना पढ़ाएगा तो अब सेटिंग्स आपको डान ली होगी उसमें पहले आएगा आपको नेम नेम में आपको लिखना परेका i-a ms उसके बाद अश्यान अब अपड़े आपको लिखना परेगा i-a m-a s उसके बाद इपिएन टाइप आएगा उसमें आपको Default अपको सिब IMS पे क्लिक करना पड़ेगा और default को निकाल देना पड़ेगा और उसके बाद OK कर देना पड़ेगा सिब IMS पे क्लिक करना पड़ेगा उसके बाद proxy not set port not set user name not set password not set और server पर भी not set करना पड़ेगा और MMSC, MS Foxy, MMS Port उसमें भी not set करना पड़ेगा उसके बाद आपको जाना पड़ेगा APN protocol पर वहाँ पर आपको IPv4 पर IPv6 में क्लिक करना पड़ेगा और उसके बाद APN roaming protocol में आपको आपको IPv4 और IPv6 में क्लिक करना पड़ेगा उसके बाद आपको जाना पड़ेगा बेरियर में आपको LTE में क्लिक करना पड़ेगा और Unpecified को आपको निकल देना पड़ेगा और उसके बाद OK कर देना पड़ेगा उसके बाद आपको इस settings को सेप करना देना पड़ेगा और थोड़े देद बात देखिए आप यहाप पर वॉल्टी लोगो आ जाएगा देखिए थोड़े रूखिए दोस्तों आप वॉल्टी वॉल्टी का लोगो आ गया है इधर में उधर उपर में अभी मैं यहापर से मेरी फोन कॉल की आप से मैं कॉल लगा रही हूँ एक नमबर पर देखिए कॉल ठीक से चला जाएगा देखिए दोस्तों मैंने कॉल लगा रही हूँ देखिए दोस्तों कॉल लग रहा है तो आप यह सेटिंग से आपकी माइक्रो मैक्स एवप नोट और इसका मॉडेल नमबर एक और सब्सक्राइब कर सेकते हों और फोन के आप से यह नगी anno कर सकते हों तो थांक्यों पर वाचिंग। हैवए नाइस देच्ट